ये एक मैंने प्रोग्राम लिखा है जो कि क्या करेगा, दो का टेबल प्रिंट करेगा। वैसे मैं एक दूसरा प्रोग्राम लिख रहा था, लेकिन मैं सोचा कि अभी वो बताना ज़्यादा बेटर नहीं होगा, तो इसलिए मैंने उसको कट कर दिया, जो कि आपको दिख भी रहा होगा ऊपर। अभी हम एक सिंपल सा प्रोग्राम देखते हैं वाइल लूप के थ्रू। तो यहाँ पे क्या है कि integer i is equal to one मैंने डिक्लेयर कर दिया आई को, क्योंकि ये वेरिएबल मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए डिक्लेयर करना मैंडेटरी होता है। Do while print f i into two, यहाँ पे परसेंट डी, यहाँ पे एक स्लैश एन है। ये क्या होता है, स्कैप सीक्वेंस कैरेक्टर होता है। ये भी हो सकता है अगर टाइम मिला तो मैं बता दूंगा, नहीं तो आपको याद रखना है एक ये होता है स्लैश एन, जो कि हमारा कंट्रोल जो होता है नेक्स्ट लाइन में चला जाता है। एक स्लैश बी होता है जो एक एक कैरेक्टर बैकवर्ड में जाता है। और इसके अलावा अभी फ़िलहाल मुझे याद नहीं आ रहा, तो ये आप याद रखोगे जनरली हम यू यू यही यूज़ करते हैं। हाँ, एक टी होता है, तो टी क्या होता है, जितना हमारा कीबोर्ड में टैब जितना स्पेस लेता है उतना स्पेस वो दे देता है। यहाँ पे हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं और while i is less than equal to ten done. तो ये क्या होगा, दो का टेबल प्रिंट कर देगा। अब इसको हम ड्राई रन करके देखते हैं। ड्राई रन होता है कि जैसे हम प्रोग्राम को कंप्यूटर के बजाय हम खुद से एक बार पेपर पे रन करते हैं और देखते हैं कि क्या हो रहा है। तो यहाँ पे जो है हमारा आई कितना है वन, do print F, यहाँ पे percent d slash n new line है, आई आई में भी कितना है वन है, वन इंटू टू, तो यहाँ पे टू क्या हो जाएगा, टू प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है स्लैश एन, तो इस लाइन में नहीं है क्योंकि अगर स्लैश एन नहीं देता तो ऐसे प्रिंट होता इस तरीके से, लेकिन यहाँ पे स्लैश एन है तो ये जो है कंट्रोल यहाँ पे नीचे आ जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ पे क्या हुआ, आई प्लस प्लस टू, अब ये बाहर जाते वक्त यहाँ से आउट होने से पहले चेक करेगा आई, यानी कि two is less than equal to ten, yes, यानी कि करेक्ट है, तो फिर जाएगा कंट्रोल, फिर प्रिंट करेगा आई में कितना इस बार दो है, तो यानी कि two into two is four, फिर I three हो जाएगा, फिर प्रिंट होगा इसी तरह से सिक्स एट टेन करते करते यहाँ पे क्या होगा एटीन, अगर नाइन होगा तो। अब क्या हुआ नाइन हुआ तो एटीन प्रिंट कर दिया। जैसे यहाँ पे टेन होगा तो i is less than equal to ten, yes, तो फिर आएगा two into ten is twenty, फिर आएगा आई प्लस प्लस कितना हो गया एलेवन, एलेवन होने के बाद अब क्या होगा I eleven is less than equal to ten, नहीं फॉल्स, तो जैसे फॉल्स होगा हमारा क्या हो जाएगा आउट ऑफ लूप, तो यानी कि जो कंट्रोल है यहाँ से डायरेक्ट बाहर आ जाएगा और ये हमारा प्रोग्राम एंड हो जाएगा और हमारा ये टू का टेबल प्रिंट हो जाएगा।